फिर हमारे हमारे हिस्ट्री में कुछ प्रथाएँ थी जिसको किसानों द्वारा पालन पालन किया जाता था उसका, और वो उसे क्षेत्र देखेंगे कौन से क्षेत्र में वो प्रचलित थी। तो एक जजमानी नाम की प्रथा थी, वो ये उत्तर भारत में प्रख्यात थी। आज के समय में भी जजमान शब्द का इस्तेमाल किया जाता है उत्तर भारत में। बारह बलूट ये महाराष्ट्र में प्रचलित थी, किसानी प्रथा थी। मिरासी ये कर्नाटका में प्रचलित थी और अडाडे ये तमिलनाडु में थी। शासक और उनकी रानी चंद्रगुप्त मौर्य की रानी थी, कुमार देवी, समुद्रगुप्त की थी, दत्ता देवी, चंद्रगुप्त द्वितीय की थी, कुबेर नागा, कुमारगुप्त प्रथम की थी, अनंत देवी। कुछ दर्शन और मुफ़्त मोक्ष प्राप्त करने के तरीके देख लेते हैं। छह दर्शन हैं हमारे इंडियन फिलोसफी में, ठीक है ना? तो एक न्याय है, न्याय गौतमा ने दिया था, ठीक है ना, महर्षि गौतमा ने। और तार्किक चिंतन अगर हम करें तो मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है इस न्याय दर्शन के अनुसार। मीमांसा जैमिनी ने दिया था। वैदिक अनुष्ठान करना, ये मतलब टोटली जो रिचुअल्स होते हैं उस पर बेस्ड है मीमांसा। मतलब वैदिक अनुष्ठान करें तो हम मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। संख्या कपिला ने दिया था इसको। वास्तविक ज्ञान का ग्रहण करना, वेदांत दर्शन ये आत्मज्ञान का ग्रहण करना, वेदांत दर्शन में मोक्ष प्राप्त करने का तरीका बताया गया है। कुछ शब्द हैं और उनके विवरण, जैसे सर्वछत्रांग तक, ये किसके लिए यूज किया गया? राजवंशों का संहार करने वाले के लिए, मतलब सर्वछत्रांतक का इस्तेमाल करते थे। नगर शोभिनी वैश्या के लिए यूज करते थे। अधिकृत, गाँवों की देखभाल करने वाला अधिकारी या कर्मचारी, उसको अधिकृत बोलते थे। कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं और उसके वर्णित विषय उनके बारे में देख लेते हैं। मृच्छकटिकम, ये चौथी पांचवी शती ईस्वी की सामाजिक दशा के बारे में बताता है मृच्छकटिकम। इन सब के लेखक कौन थे उसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है ना, सारे के लेखक के बारे में। तो आप रेफर करिए अगर आपको नहीं याद आ रहा है तो पीछे थोड़ा रिवाइंड करिए। फिर ये मृच्छकटिकम, मुद्रा राक्षस, ये सब सारे बुक के बारे में मैंने बताया आपको। ये बेसिकली था मृच मृच्छकटिकम सामाजिक दशा के ऊपर, और मुद्रा राक्षस पांचवी छठी सदी में लिखा गया था शताब्दी ईस्वी में, और ये राज व्यवस्था के ऊपर था। फिर तिलक मंजरी, ये पूर्व मध्यकाल में व्यापार और वाणिज्य के ऊपर लिखा गया तिलक मंजरी। फिर यहाँ पे कुछ किताबें हैं और उनके लेखक हैं, बाल चरित्र लिखा है भाषा ने, सरी सारीपुत्र प्रकरण लिखा है चयन कोट्टायन ने, ठीक। फिर त्रिष्ठी लक्षण महापुराण लिखा है नेमिनाथ ने, रा, रागमाला लिखा है पुंडरीक विट्ठल ने, रस कौमुदीन लिखा है श्रीकंठ ने, राग विबोध लिखा है सोमनाथ ने, चतुर्दंड प्रकाशिका लिखा है वेंकट रमन ने। उसने कहा था, उसने कहा था लिखा है चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। अब ये गुलेरी हिंदी के बहुत बड़े लेखक हैं, इनके कई किताबें हैं। अब चूंकि हिंदी की क्लास नहीं है वरना मैं इनकी किताबों का नाम काउंट करा था आपको। उद्धक शातक जगन्नाथ दास रत्नाकर ने लिखा है, नर्ममाला क्षेमेंद्र ने लिखा है, प्रतिमान प्रतिमा नाटक लिखा है भाषा ने, मालती माधव लिखा है भवभूति ने।
गुप्त युग के कुछ मंदिर हैं और मध्य प्रदेश में उनकी अवस्थिति है, किस रीजन में है इन पर्टिकुलर अगर मध्य प्रदेश में है तो, तो उसके बारे में देख लेते हैं। एक तवांग का विष्णु मंदिर है, ये जबलपुर में है। एरड़ का विष्णु मंदिर है, ये सागर में है। नाचना कुठार का पार्वती मंदिर ये पन्ना में है और भूमरा का शिव मंदिर ये सतना डिस्ट्रिक्ट में है ऑफ मध्य प्रदेश। फिर शासक और संप्रदाय, कौन कौन से संप्रदाय के शासक हुए? अमीर खुसरो ये चिश्तिया संप्रदाय से रिलेटेड थे। मियाँ मीर ये कादिरिया संप्रदाय से रिलेटेड थे, शासक नहीं थे ये, कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थी और इनके संप्रदाय के बारे में दिया हुआ है। शाहदौला दरियाई ये सुरावर्ती थे। शाह वलीउल्लाह ये नक्शबंदी थे, नक्शबंदिया संप्रदाय से। कुछ शब्द और उससे उसके अर्थ क्या हैं जो हमारे हिस्ट्री में यूज़ किए गए हैं अलग अलग जगह पे, मतलब ऐसा नहीं डिमार्केशन नहीं है कि इनका इस्तेमाल मेडाइवल में किया गया एंशिएंट में, मतलब इसमें मिक्स्ड है। तो अखल का मतलब होता था बंजर भूमि, बूद नाबूद का मतलब होता था कृषित और आकृषित भूमि। इदरा रात, इदरा रात का मतलब होता था कर मुक्त भूमि, अनुदानों से भिन्न होती थी, ऐसे भूमि जो अनुदानों से भिन्न है लेकिन वो कर मुक्त है फिर भी। इमलाक, इमलाक राजा से प्राप्त अनुदान द्वारा धारित कर मुक्त भूमि, ठीक है। फिर मालिक उत तुज्जार, ये व्यापारियों का मुखिया होता था। बिस्वा, जमीन के पैमाने से छोटी इकाई, आज के समय में बिस्वा प्रचलित है उत्तर प्रदेश में। कुशक, एक रिहायशी किला, मावासा, एक किलेबंदी का गांव होता था ये। बक्काल, बक्काल एक अनाज का व्यापारी होता था। फिर बालाहार, बालाहार किसानों का निम्नतम वर्ग, उसको बालाहार बोलते थे। सिलाहदर एक सशस्त्र व्यक्ति जो शिला की रक्षा करता था, यानी फोर्ट्स वगैरह की रक्षा जो करते थे उनको सिलाहदर बोलते थे। तुमान, दस हजार सैनिकों का एक समूह। आमिल, राजस्व संग्राहक, संग्राहक, वक्काल व्यापारी होते थे ये। पाही अनावासी खेतिहर होते थे। कुलकर्णी ग्रामीण होते थे ये, कुलकर्णी ग्रामीण होते थे। कस्बा छोटा नगर होता था। इजारा ठेके पर ली गई भूमि, ठीक है। श्राफ जो है मुद्रा विनियमन कार्य करता होते थे ये। जिम्मी, जिम्मी संरक्षित गैर मुस्लिम होते थे, ठीक है। ये जिम्मी, आप वो जिम्मी शेरगिल से मत कंफ्यूज कर लीजिएगा। <laughs> इक्ता तामलिक, इक्ता तामलिक वंशीय इक्ता होती थी। फिर मजलिस ए खलवत, मजलिस ए खलवत राजा और उच्च अधिकारियों के बीच जो गुप्त बैठक होती थी उसको मजलिस ए खलवत बोलते थे। फिर महसूल, महसूल प्रांत की कुल आय को बोलते थे। इक्ता ए इस्तिगाल, इक्ता इस्तिगाल बोलते थे लघु, लघुकालिक फौजदारी को। कुछ शासक हुए, उनके राज्य कौन से थे ये देख लेते हैं। राणा हमीर मेवाड़ से थे, राणा चुंडा मारवाड़ से थे, मलिक राजा फारूकी ये खानदेश से थे, मलिक सरवर ख्वाजा जहां, ठीक है, ये जौनपुर से थे, बाज बहादुर मालवा से थे, कुतुब शाह गोलकुंडा से थे, कुतुब शाही डायनेस्टी, सुल्तान मुजफ्फर शाह गुजरात से थे।
फिर दरगाह है उन, और वो किसके नाम पे पड़े हैं उनके बारे में देख लेते हैं, मतलब वो कहाँ पे हैं वो दरगाह है। कुछ इंपॉर्टेंट दरगाह है हमारे सूफी सेंट्स से रिलेटेड, जैसे शेख मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में। अब ये किसने बनवाया था आपको मैंने बताया, शेख बुरहानुद्दीन गरीब का दरगाह है दौलतपुर में। देखिए क्या आयरनी है यहाँ पे, नाम है इनका शेख बुरहानुद्दीन गरीब और इनका दरगाह है दौलताबाद में, ठीक है। तो ऐसे आप याद भी रख सकते हैं, गरीब का मतलब बुरहान, माफ़ करिएगा, बुरहानुद्दीन गरीब का दरगाह है दौलताबाद में, ठीक है। शेख मोहम्मद हुसैनी, ये गुलबर्गा में इनका दरगाह है। शेख निजामुद्दीन औलिया दिल्ली में इनका दरगाह है। इनके बारे में भी काफ़ी डिटेल में मैंने बताया। कुछ घटनाएँ और उनकी तिथि इंपॉर्टेंट है ये। तो जैसे देवगांव की संधि, देवगांव की संधि हुई थी 17 दिसंबर 1803 में। लॉर्ड हास्टिंग ने प्री सेंसरशिप को समाप्त किया था 1818 में। झांसी का झोंकना झोंकन बाग हत्याकांड हुआ था 8 जून अठारह में। कन्या भ्रूण हत्या निषेध कानून लाया गया था 1804 में। सेवा समिति बॉय स्काउट यूनियन की स्थापना, सेवा समिति बॉय स्काउट यूनियन की स्थापना श्रीराम वाजपेयी ने की थी। कब किया था? 1904 में। कहाँ पे? बम्बई में। The Satya Mahima Dharma of Orissa, the Satya Mahima Dharma of Orissa की स्थापना महिमा गोसाई ने की थी। The Swami Narayan Sampradaya of Gujarat, इसकी स्थापना सजदानंद सहजानंद स्वामी ने की थी। Scientific society of India sir Syed Ahmad Khan ने अठारह में किया था। Society for translating European science की स्थापना 1825 में हुई थी कलकत्ता में। पालखेड़ का युद्ध 1728 में हुआ था। गोलमुरी टिनप्लेट स्ट्राइक ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवेज का स्ट्राइक ये 1930 में हुआ था। फिर असम बंगाल रेलवे स्ट्राइक हुआ था 1921 में। अहमदाबाद टेक्सटाइल स्ट्राइक हुआ था 1918 में। अकाल आयोग अठारह सौ निन्यानवे में बना था कि उसके अध्यक्ष थे एंथनी मैकडोनल्ड। इनके बारे में मैंने बताया था जब मैं अकाल आयोग के बारे में पढ़ा रहा था। तो रेलवे आयोग बना था 1901 में, इसके अध्यक्ष थे थॉमस रॉबर्टसन। सिंचाई आयोग 1901 में ही बना, इसके अध्यक्ष थे सर कॉलिन स्कॉट मानक्रिक। विश्वविद्यालय आयोग ये कर्जन के समय बना था 1902 में, इसके थॉमस रैले अध्यक्ष थे। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वाधीनता भारत की सरकार गठित की 21 अक्टूबर उन्नीस को। फिर Aix la Chapelle treaty, Aix la Chapelle treaty 1748 में हुआ। लॉ बुर्दनासे द्वारा मद्रास पर अधिकार किया गया 1746 को। डुप्ले की पदच्युत हुई, पदच्युति मतलब ये जो सेकेंड एंग्लो कर्नाटिक वॉर था इसमें डुप्ले हार गया, मतलब डुप्ले की अध्यक्षता में फ्रांस हार गए और इसको पदच्युत कर दिया गया, पद से हटा दिया गया और फ्रांस भेज दिया गया, उसके ऊपर मुकदमे चलाए गए वहाँ पे। सत्रह सौ चौवन में ये हुआ था। बैरकपुर विद्रोह ये नवंबर 1824 में हुआ था। बहरामपुर का विद्रोह फरवरी अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। वेल्लोर का विद्रोह, वेल्लोर का विद्रोह हुआ था जुलाई 1806 में। ये पहला म्यूटिनी माना जाता है, सिपाही म्यूटिनी, ठीक है, इसको बोला जाता है 1806 में। फिर भारतीयों द्वारा चीनी उद्योग का विकास 1904 में चीनी, ये चाइना वाला चीनी नहीं, चीनी मतलब शुगर वाला चीनी, उद्योग का विकास हुआ 1904 में। रिसड़ा में प्रथम जूट मिल का प्रारंभ 1855 में हुआ और केजी धाबेर नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने किया था इसका आविष्कार, मतलब इसकी स्थापना। केजी दाबेर नहीं किया था, गलत है। केजी दाबेर ने कॉटन मिल को स्थापित किया था, ठीक है, और वो अठारह सौ चौवन में किया था। और वो कहाँ किया था? वो मुंबई में किया था। ये रिसड़ा कौन सा जगह है? ये वेस्ट बंगाल वाला जगह है। तो रिसड़ा जो वेस्ट बंगाल में हुगली नदी के किनारे है, वहाँ पे जूट मिल बना था पहली बार अठारह सौ पचपन में। लेकिन जो कॉटन मिल बना था, cotton textile weaving, spinning weaving ऐसे कुछ करके नाम था उसका, वो मुंबई में बना था अठारह सौ चौवन, तिरपन चौवन में, और उसको देबार जी ने किया था स्थापित। ठीक, भारत में स्टील का प्रथम बार उत्पादन अठारह सौ छिहत्तर में किया गया। बम्बई में प्रथम कपड़ा मिल का प्रारंभ अठारह सौ चौवन में किया गया। कुछ आंदोलन हैं और उनके नेतृत्वकर्ता के बारे में देख लेते हैं, और कुछ अन्य जानकारियां भी हैं इसमें। जैसे इझावा आंदोलन। इझावा आंदोलन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में केरल के धार्मिक सुधार आंदोलन में श्री नारायण गुरु, ये इसके लीडर थे, द्वारा आरंभ किया गया। यह केरल के इझावा कम्युनिटी थी, एक कास्ट था, वो मतलब छोटा कास्ट था। तो जो कास्ट सिस्टम उस समय बहुत प्रिवेल्ड था और इनको सताया जाता था, मंदिरों में जाने नहीं दिया जाता था, तो इसके खिलाफ श्री नारायण गुरु ने इझावा आंदोलन कराया था अठारह सौ अट्ठासी में। फिर जस्टिस आंदोलन, जस्टिस मूवमेंट भी बोलते हैं इसको। इसका शुरुआत C N Mudaliar, T M Nair और त्यागराज ने किया था मद्रास में। फिर आत्मसम्मान आंदोलन, ये 1920 में हुआ था। स्वामी रामस्वामी नैकर ने, ई वी रामस्वामी नैकर पूरा नाम है इनका, इन्होंने आत्मसम्मान आंदोलन कराया था। कहाँ पे कराया था ये? तमिलनाडु में हुआ था। फिर ये नयार आंदोलन, नयार आंदोलन जो है अठारह सौ इकसठ में हुआ था, सी वी रमन पिल्लई, ठीक है, फिर रामकृष्ण पिल्लई और एम पद्मनाभ पिल्लई ने इस आंदोलन की शुरुआत करी थी अठारह सौ इकसठ में, नयार आंदोलन। फिर कुछ पुस्तकें फिर हैं और उसके लेखक, उसके बारे में देख लें। देखिए पुस्तकें बहुत दी हुई हैं इसमें, ठीक है, और सारी इंपॉर्टेंट है, तो कैसे याद होगा? आप ज़्यादा से ज़्यादा आप याद करिए और कोरिलेट करने की कोशिश करिए, तो वैसे आप लंबे समय तक याद रखेंगे। और रिवीजन इज़ द की, आप जब तक रिवाइज नहीं करेंगे किसी भी इंफॉर्मेशन को तो आप उसको नहीं याद रख सकते लंबे समय तक। तो आप एक तो सबसे पहले इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा बार देखने की कोशिश करिएगा, तभी आप उस सारी इन्फॉर्मेशन को ग्रैप्स कर पाएंगे, मगअप कर पाएंगे। दूसरा हमारा फ्री इनिशिएटिव चलता है study for civil services का, टेलीग्राम चैनल है, उस पर रोज़ पचास क्वेश्चन कराए जाते हैं, वो gk से रिलेटेड होते हैं, उसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, साइंस सारे पार्ट इंक्लूडेड होते हैं। तो अगर आप वो रोज़ पचास क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपका डेली बेसिस पे रिवीजन भी होता रहेगा और आप सेल्फ इवेल्युएशन भी करते रहेंगे। प्लस इससे बढ़ के अगर आप पेड कोर्सेज लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है, वहाँ से आप पेड कोर्सेज भी ले सकते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। पुस्तक the spirit of laws, the spirit of laws मतलब लॉ है ये, लॉज वो वाला रहने वाला लॉज नहीं, ठीक है। The spirit of law Montesquieu French philosopher थे, उन्होंने दिया था। सेपरेशन ऑफ पावर के बारे में बोला था कि जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और गवर्नमेंट जो होती है लेजिस्लेटिव बॉडी, उसमें सेपरेशन होना चाहिए पावर का और चेक एंड बैलेंस होना चाहिए एक दूसरे के ऊपर। तो ये फ्रेंच फिलोसफर थे मॉन्टेस्क्यू, उन्होंने दिया था। The economic history of India R P Dutt ने है, इन्होंने लिखा था। फिर द फ्रेज ऑफ फॉली ये इरेस्मस ने लिखा था, स्तुति ऑफ फॉली या फ्रेज ऑफ फॉली इसको बोलते हैं। My memories of I N A, I N A and its Netaji, ये शाहनवाज खान ने लिखा था। द हिस्ट्री ऑफ सिपाही युद्ध, ठीक है, ये जॉन विलियम्स ने लिखा था। The Indian mutiny in perspective ये लिखा था जॉन सर जॉर्ज मैकमुल ने, ठीक है। बंग दर्शन ये लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने। गुबार खातिर ये अब्दुल कलाम आज़ाद ने लिखा था। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया ये जेम्स मिल ने लिखा था, ठीक है, इंपॉर्टेंट किताब है ये हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, इसको याद रखिएगा। अवध इन रिवॉल्ट ये 1984 में रुद्रांशु मुखर्जी ने लिखा था। जादूनाथ सरकार ने लिखा था फॉल ऑफ द एम्पायर्स, ठीक, ये एक्सचेंज कर लीजिएगा आप, यहाँ पे पुस्तक यहाँ पे होगी और लेखक यहाँ पे होंगे। तो फॉल ऑफ द एम्पायर्स लिखा था जादूनाथ सरकार ने। स्त्री पुरुष तुलना लिखा था ताराबाई शिंदे ने। The other side of the medal ये लिखा था एडवर्ड जे थॉम्पसन ने। History of the sepoy war in India ये जॉन विलियम के ने लिखा था। जाति मीमांसा लिखा था श्री नारायण गुरु ने। फिर इधर देख लेते हैं आपके left hand side, Prem Vatika Raskhan ji की लिखी पुस्तक है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ इंडिया ये डवे ब्रॉयन ने लिखा था। गांधी बनाम लेमिन लेनिन ये ऐसे डांगे ने लिखा था। ऐसे डांगे जो बोल्शेविक रिवोल्यूशन के इन्वॉल्वमेंट था इनका, ऐसे डांगे, ठीक है ना। कानपुर रिवोल्यूशन, कान कानपुर की जो कॉन्स्पिरेसी थी उसमें नाम आता है ऐसे डांगे का, इन्होंने लिखा था गांधी बनाम लेनिन। फिर भ्रांति विलास ये लिखा था ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने। प्रॉस्पेरस ब्रिटिश इंडिया ये डब्ल्यू डिगली ने लिखा था। चंपारण में महात्मा गांधी राजेंद्र प्रसाद जी ने लिखा था। राजेंद्र प्रसाद जी की एक और बुक है at the feet of Mahatma, ये भी इन्हीं की किताब है। फिर अच्छा यहाँ पे लिखा हुआ है at the feet of Mahatma Gandhi, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद ने। फिर कुछ पत्रिका देख लेते हैं, उनके संपादक देख लेते हैं। द लीडर को संपादित करते थे मदन मोहन मालवीय जी। अब द लीडर है और भी बहुत से पत्रिकाएं हैं उसकी संपादक थे मदन मोहन मालवीय, जैसे द यूनियन है, फिर अभ्युदय है उसको भी संपादित करते थे, मतलब उसके एडिटर थे ये। फिर दैनिक आज, इसके संपादक थे Shiv Prasad Gupta. Voice of India Dadabhai Naoroji. Samvad Prabhakar के जो संपादक थे ईश्वर चंद्र गुप्त। बामा बोधिनी उमेश चंद्र दत्ता। महिमा महिला सॉरी महिला गिरीश चंद्र सेन। भारती के जो संपादक थे द्विजेंद्र नाथ टैगोर। सुप्रभात के संपादक कुमुदनी तथा बसंती मित्र।
कुछ समाज सुधारक और उनकी संस्था, उसके बारे में देख लेते हैं। पंडिता रमाबाई की संस्था थी शारदा सदन, महर्षि डी के कार्वे की संस्था थी अनाथ बालिका आश्रम। इन्होंने वुमेन इमेंसिपेशन मतलब औरतों के कल्याण के लिए बहुत से काम किए थे। तो इन्होंने एक संस्था भी स्थापित की थी, अनाथ बालिका आश्रम महर्षि डी के कार्वे के द्वारा। फिर उसके बाद एक समाज सुधारक थे जी के देवधर और श्रीमती रमाबाई रानाडे, इन्होंने सेवा सदन स्थापित किया था। फिर वीरेशलिंगम पंतुलु, इन्होंने राजमहेंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन को स्टार्ट किया था। आंदोलन है और उससे रिलेटेड कुछ व्यक्ति हैं। अहमदिया आंदोलन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, इन्होंने स्टार्ट किया था। देवबंद आंदोलन मोहम्मद कासिम नैनोतवी ने स्टार्ट किया था। दारुल उलूम भी बोलते हैं इसको, आंदोलन को। नदवत अल उलेमा शिबली नुमानी ने स्टार्ट किया था। अहले हदीत आंदोलन को स्टार्ट किया था वली अल्लाह वली उल्लाह ने। नवाब और उनके कार्यकाल को देख लेते हैं। तो अब देखिए, ये सारे नवाब आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं पर्सनली अगर आपको बताऊँ तो आप पढ़ तो लीजिए एक बार, लेकिन आप मोस्टली या, याद रखिएगा ये दिल्ली के नवाब हैं, ठीक है ना। तो आप ये याद रखिएगा कि पहला कौन था और आखिरी कौन था। तो मैं सारा पढ़ देता हूँ ऐसे, आप अगर कभी क्रोनोलॉजी में आ गया, कुछ बीच में नवाब इंपॉर्टेंट है जिनके बारे में बताऊंगा तो आप उनको याद रख सकते हैं। जैसे पहला नवाब था लखनऊ का, वो सादात खान था, 1722 से सत्रह सौ उनतालीस। सफदरगंज उसका बेटा हुआ सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ चौवन। अब ये सफदरगंज इंपॉर्टेंट है क्योंकि सफदरगंज एक हॉस्पिटल भी है ना दिल्ली में, काफ़ी फेमस होता है अपने रिसर्च वगैरह के लिए। शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला ये सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ पचहत्तर तक था। अब ये शुजाउद्दौला भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि जो बैटल ऑफ बक्सर वगैरह हुआ था इसी के समय हुआ था, ये हारा था। आसफुद्दौला भी इंपॉर्टेंट है, सत्रह सौ पचहत्तर सत्रह सौ संतानवे, ये बड़ा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा वगैरह यही सब बनवाए थे। वाजिर अली सत्रह सौ संतानवे से अंठानवे में हुआ। सादात अली खान सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ चौदह तक रहा। फिर गाजीउद्दीन हैदर अली खां ये अठारह सौ चौदह से अठारह सौ सत्ताईस तक रहा। नसरुद्दीन हैदर अठारह सौ सत्ताईस से अठारह सौ सैंतीस तक रहा। मोहम्मद अली शाह अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ बयालीस तक। फिर अमजद अली अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ सैंतालीस तक। फिर वाजिद अली शाह लास्ट नवाब ऑफ लखनऊ अठारह सौ सैंतालीस से अठारह सौ छप्पन तक। फिर अठारह सौ सत्तावन का युद्ध हो जाता है और इनको हटा दिया जाता है अपने पोस्ट से, ठीक है। फिर अधिकारी और उनके विवरण देख, देख लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी रहे। लाल सिंह जो था ये एंग्लो सिख वॉर के समय था। लाल सिंह प्रथम एंग्लो सिख वॉर के समय ये प्रधानमंत्री था, वजीर था सिख एम्पायर का, ठीक है। और किसका, और उस समय सिख एम्पायर का राजा कौन हुआ करता था? महाराजा दिलीप सिंह। और ये जो है ना महारानी जिंदल जो थी, जिंदल कौर, उसका लवर भी हुआ करता था ये। फिर तेजा सिंह, अब ये देखो दोनों जो है ना ट्रेचर थे, ये विश्वासघाती थे, इन्हीं के विश्वासघात की वजह से एंग्लो सिख वॉर हुआ और उसमें ब्रिटिश जीत गए। तेजा सिंह जो था प्रथम एंग्लो सिख वॉर में दौरान से, से, सिख सेना का प्रमुख कमांडर था ये, तो ये कमांडर था और ये प्रधानमंत्री था।
ध्यान सिंह जो था, प्रथम एंग्लो सिख युद्ध से पूर्व पंजाब का प्रधानमंत्री रहा। यह महाराजा खड़ग सिंह, जो अठारह से सत्ताईस जून अठारह से 8 अक्टूबर अठारह के समय में थे, उनका वजीर था ये। मूल राज जो था, ये प्रथम एंग्लो सिख वॉर के बाद मुल्तान का गवर्नर बना। फिर मुद्राएँ कुछ हमारे मिडाइवल टाइम में हुई और उनके जो जारी करता हुए मतलब कि इन्होंने उसको जारी किया, उसके बारे में देख लेते हैं। झाड़ शाही एक मुद्रा थी, ठीक है, ये जयपुर राज्य ने इसको जारी किया। दब्बू शाही को मेवाड़ राज्य ने, कटार झाड़ शाही को करौली राज्य ने, कटार शाही को बूंदी राज्य ने, फिर विजय शाही को बीकानेर राज्य ने, राव शाही को अलवर राज्य ने, डोडिया को जैसलमेर राज्य ने और तमंचा शाही को धौलपुर में ने जारी किया था, ठीक है, तमंचा शाही। फिर यहाँ पे कुछ नाम है और उनका संबंध कुछ इंपॉर्टेंट घटनाओं से है तो उसके बारे में देख लेते हैं। जैसे कर्नल मिशेल, इनको क्यों याद किया जाता है? ये बहरामपुर में स्थित उन्नीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के कमांडर हुआ करते थे, ठीक है, कमांडिंग ऑफिसर हुआ करते थे। किसके? नाइनटीन नेटिव इन्फेंट्री के कौन? कर्नल मिशेल। फिर जनरल हिरेसी, ये बैरकपुर में स्थित चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के कमांडिंग ऑफिसर हुआ करते थे। जनरल हैविट, ये मेरठ के कमांडिंग ऑफिसर थे। ह्यूज विलर विद्रोह के समय कानपुर में कमांडिंग ऑफिसर थे और इन्होंने ही दमन किया था कानपुर में विद्रोह का। अठारह सौ की बात हो रही है यहाँ पे। सर विलियम वेडरबर्न, ये सहकारी आंदोलन से संबंधित हैं। अल्बर्ट मॉयर, ये इटावा पायलट प्रोजेक्ट से रिलेटेड हैं। ब्रिटिश सरकार <laughs> ब्रिटिश सरकार ये ब्रिटिश अन्य उपजाऊ अभियान चलाई थी इसने। ब्रिटिश सरकार ने ही तो पूरा मॉडर्न हिस्ट्री को अपने इंडिया में क्रिएट किया है। जो भी युद्ध, जो भी रेबल रेबेलियन वगैरह या जो भी अनरेस्ट हुए, इन्हीं की वजह से ही हुए। तो एक घटना से इनके इनके संबंध को दर्शाना ये गलत है। आगे देखते हैं। महात्मा गांधी जी, ये सेवाग्राम प्रोजेक्ट में फिर वही बात है। फ्रांसिस्को द अल्मीडा, ठीक है, ये ब्लू वाटर नीति आई थी इसकी, इसके बारे में मैंने बताया। फिर फ्रांसिस्को द अल्बुकर्क, ये अपने साथी देशवासियों को भारतीय महिलाओं से विवाह करने के लिए प्रेरित, प्रेरणा दिया करता था। मतलब ये एक ऐसा गवर्नर जनरल था पुर्तगाल का जिसने एक्सपेंशन किया था पुर्तगीज का। अगर आज के समय में गोवा में पुर्तगाल का जो छाप है वो अभी भी छूटा हुआ है तो इसी की देन है, ठीक है। इसने काफ़ी डेवलपमेंट भी की है हालांकि उस वक्त, लेकिन पुर्तगालियों को ले ले आके यहाँ पे इंडिया में स्थापित कराया और रखा इसने। मतलब उनको इंसेंटिव देता था कि इंडियन से, इंडियन वुमेन से शादी करो और यहाँ व्यापार वगैरह करो, ऐसी कुछ इसकी नीति थी। फिर नीनो दे कुन्हा, ये पुर्तगाल राजधानी को कोचिन से गोवा के लिए स्थानांतरित स्थान स्थानांतरित किया। कब की बात है ये? 1930 की बात है, ठीक है। तो गोवा को तो कैप्चर कर लिया था 1910 में, अल्बुकर्क नहीं, लेकिन उसको अपनी राजधानी बनाई गोवा को किसने? नीनो दे कुन्हा ने 1930 में। मार्टिन अल्फेंस डिसूजा, ये प्रसिद्ध जेस्यूट संत फ्रांसिस्को जेवियर इसे अपने साथ लेके आए थे, ठीक है।
फिर कुछ अधिनियम और उनके वर्ष देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं ये ऐसे क्वेश्चन। राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम ये 1907 में आया था। 1907-8 के समय जो स्वदेशी आंदोलन फैला हुआ था उसको सप्रेस करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट बहुत घबरा गई थी और उसको उसका दमन करने के लिए लगातार कई कानून लेके आई, जिसमें प्रेस एक्ट वगैरह भी थे, इसमें दिए हुए हैं सारे, आप देखिए। विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908 में, भारतीय फौजदारी कानून संशोधन अधिनियम 1908 में, समाचार पत्र अपराधों के लिए प्रोत्साहन अधिनियम 1908 में, समझे। ये चार जो है अधिनियम आए दो साल के अंदर ही, तीन तो एक साल में ही आए थे। भारतीय शस्त्र अधिनियम 1878 में आए, शाही पद अधिनियम 1876 में आए, भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम 1861 में आए, फिर भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम, ठीक है, अठारह सौ उनहत्तर में आए, महाप्रांत काश्तकारी विधेयक ये अठारह सौ तिरासी में आया, पश्चिमोत्तर प्रांत लगान अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में आया, अवध लगान अधिनियम अठारह सौ छियासी में आया, दक्कन खेतिहर राहत अधिनियम अठारह सौ नवासी में आया, कंपनी अधिनियम 2013 में आया, ये कंपनीज एक्ट 2013 की बात कर रहे हैं। साझेदारी अधिनियम 1932 में आया, वस्तु क्रय अधिनियम 1930 में आया, भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर में आया, भारतीय फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में और दूसरा फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ बयासी, इक्यानवे में आया। फिर कुछ मुगल शासक हैं और उनके शासनकाल के दौरान नियुक्त किए गए वजीर या दीवान एक कुल, वजीर को दीवान कुल भी बोलते थे, तो उनके बारे में देख लेते हैं। अगर अकबर के समय जो दीवान कुल या वजीर हुआ करते थे मुजफ्फर खान हुआ करते थे। बाबर के समय निजामुद्दीन मोहम्मद खलीफा हुआ करते थे, शाहजहां के समय आसफ खान, औरंगजेब के समय असद खान। ठीक है, तो यहाँ पे एंड होता है आपका हिस्ट्री का लिस्टिंग पार्ट जो कि हिंदी में था। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please hit the like button and subscribe the channel if you have not. ठीक है, और अगर आपको कोई कोर्स लेना है, जैसे हमारे बहुत से EXAMS के पेड कोर्स चलाए जाते हैं जिसमें पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड कराया जाता है हमारे you you study for civil services platform के द्वारा, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें UPSC, bpsc, uppcs, ठीक है, UP triple S C, P F O, ये सारे एग्जाम से रिलेटेड पेड कोर्सेज चलाए जाते हैं, तो आप उसमें इनरोल कर सकते हैं, आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर आप इन सब इनिशिएटिव्स को ज्वाइन नहीं कर सकते तो आप फ्री में जो टेलीग्राम इनिशिएटिव हमारा चल रहा है, जिसके बारे में मैंने कई बार बताया आपको, आप उसको ज़रूर ज्वाइन करें और अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट करें डेली बेसिस पर। आप देख रहे थे study for civil services, मेरा नाम है Nitesh Singh. I am signing off. Thank you for watching this long video.